हाय फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं Navratri makeup look share कर रही हूँ। I know मैं बहुत ज़्यादा लेट हूँ, बट मैं ये वाला वीडियो अपलोड नहीं करने वाली थी। देन मैंने सोचा कि नहीं ठीक है, अपलोड तो कर ही देती हूँ। तो फर्स्टली यहाँ पे मैंने टोनर लगा दिया था, then moisturiser and then primer लगा दिया अच्छे से। सी टी एम पी बहुत अच्छे से करना है ताकि आपका मेकअप लॉन्ग लास्ट करे। एंड उसके बाद में मैंने यहाँ पे ये स्ट्रोब क्रीम मैंने यूज़ करी थी, इससे फेस बहुत अच्छे से शाइन करता है। देन मैंने फाउंडेशन लगा दिया, इसे डैम ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर दूंगी। और ये वाला वीडियो मैं क्यों अपलोड नहीं करने वाली थी ये आपको वीडियो के एंड में पता चल जाएगा क्या रीज़न था इसको अपलोड नहीं करने का। देन मैंने यहाँ पे कंसीलर यूज़ किया था सारे हाई पॉइंट्स पे एंड इसे ब्लेंड कर दूँगी। तो वीडियो की स्पीड मैंने बढ़ा दी है ताकि ये वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना हो जाए। इसे ब्लेंड कर दिया एंड मैंने यहाँ पे क्रीम ब्लश लिया था, उसे थोड़ा सा ब्लेंड करके और अच्छे से अपने चिक्स पे लगा दिया था। तो ब्लशर ना मेरे को बहुत अच्छा लगता है, तो थोड़ा सा मैं ज़्यादा ही लगा लेती हूँ, हर बार मुझे ऐसा लगता है। फिर अपने मेकअप को मैं सेट कर दूँगी। मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का लूज़ पाउडर यूज़ किया था जो कि मुझे पसंद नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों। वो उसको मैं जब भी लगाती हूँ तो मुझे बिल्कुल अच्छा ही नहीं लगता है और उसकी ना फिनिशिंग भी इतनी अच्छी नहीं आती है। तो देन मैंने यहाँ पे जो भी लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ किए थे उसको मैं पाउडर प्रोडक्ट के साथ में सेट कर दूँगी, थोड़ी सी कॉन्टोरिंग कर दूँगी। एंड फिर मैंने यहाँ पे आई मेकअप भी इसमें मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो हाइलाइटर भी मेरे को बहुत अच्छे से पसंद है, मैं बहुत ज़्यादा इसे यूज़ करती हूँ। देन यहाँ पे मैंने लिपस्टिक लगा ली थी, पहले लिप लाइनर कर दिया एंड उसके बाद में थोड़ी सी मैंने यहाँ पे न्यूड लिपस्टिक लगा ली थी। एंड आई मेकअप के लिए मैंने यहाँ पे ये कार्ड यूज़ किया था, हम सबके पास में होता है, तो इस तरह से लगा के हम एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। एंड फिर इस तरीके से मैंने यहाँ पे ब्लैक शेडो पूरी आइज़ पे फील कर दिया था। देन थोड़ा सा ट्रांजिशन शेड से जो लाइंस बन जाती है ना उसको थोड़ा सा ब्लर आउट कर देंगे। देन कोई भी शिमर आप यूज़ कर लेना। एंड सेम प्रोसेस मैंने अपनी लोअर लैश पे भी किया था। फिर जो मैंने हम लूज़ पाउडर लगाया था उसे मैं क्लीन कर दूंगी। फिर बिंदी एंड लाइंस को भी ड्रॉ किया था, तो इतना अच्छे से तो मैं नहीं कर पाई थी, बट फिर भी मैंने ट्राई किया था। I know बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, तो इस तरह से ना स्ट्रगल होता है, कई बार हमें बना के हटाना भी पड़ता है और मेरे साथ तो ऐसा बहुत होता है क्योंकि मेरे ना हाथ शेक करते हैं, तो इस वजह से बिगड़ जाती है लाइन्स। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से लाइन्स को ड्रॉ कर दिया, फाइनल आउटकम कुछ ऐसा आया था। तो अब ये देखो मेकअप ना वीडियो में बिल्कुल अच्छा ही नहीं लग रहा है, जैसा मेकअप मैं सामने से देख के देख रही थी ना वैसा मेकअप का आउटकम आया ही नहीं वीडियो में, पता नहीं। तो ये थोड़े से रील्स के शॉर्ट्स थे जो मैंने किए थे, तो वो मैंने शेयर किए हैं। तो इसलिए मैं ये वीडियो अपलोड नहीं करना चाहती थी क्योंकि वीडियोस एंड फोटोज़ अच्छे ही नहीं आए, पता नहीं वीडियो बहुत ज़्यादा ब्लर और बहुत ज़्यादा ब्राइट दिख, मेरा मन नहीं था अपलोड करने का। तो ऐसा कितनी बार हो जाता है हमारे साथ, हम सब कुछ शूट करते थे एंड फाइनल कुछ ऐसा हो जाता है। बट फिर भी अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो उसके लिए बहुत सारा थैंक यू. तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेकअप ट्यूटोरियल्स देखने के लिए, एंड वीडियो को लाइक कर देना एंड आपको मेकअप कैसा लगा कमेंट करना।